नमस्ते दोस्तों, आज हम अशोक के शिलालेख के बारे में जानेंगे। सबसे पहले शिलालेख क्या होते हैं? तो शिला का अर्थ है पत्थर, अर्थात शिलालेख से तात्पर्य यह है कि पत्थर पर अंकित किए गए लेख, अर्थात पत्थर पर लिखे गए लेखों को शिलालेख कहते हैं। अशोक एकमात्र ऐसा शासक था जिसने अपनी आज्ञाएँ, नियम, संदेश आदि को शिलालेख पर अंकित किया। अशोक के शिलालेखों की खोज 1750 में टी पेंथेलर ने की। इनकी संख्या चौदह है। अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में पहली सफलता अठारह में जेम्स प्रिंसेप को मिली। अशोक के चौदह दीर्घ शिलालेख विभिन्न लेखों का समूह है, जो आठ भिन्न भिन्न स्थानों से प्राप्त किए गए हैं। वे स्थान इस प्रकार हैं। पहला, धौली। धौली ओडिशा के भुवनेश्वर, खोरदा ज़िले में है। इस शिलालेख में अशोक ने पशु हिंसा की निंदा की है। इस शिलालेख का पता अठारह में कीटो ने लगाया था। दूसरा स्थान है शाहबाजगढ़ी। शाहबाजगढ़ी पाकिस्तान पेशावर ज़िले में है। शाहबाजगढ़ी शिलालेख की खोज 1836 में जनरल कोर्ट के द्वारा की गई थी। तीसरा स्थान है मानसेहरा। मानसेहरा पाकिस्तान के हजारा ज़िले में स्थित है। यह शिलालेख तीन अलग अलग शिलाओं पर लिखा गया है। इन तीन शिलाओं में से पहली दो शिलाओं की खोज कनिंघम के द्वारा की गई थी। चौथा स्थान है कालसी। कालसी वर्तमान उत्तराखंड देहरादून में है। पांचवा स्थान है जौगढ़। जौगढ़ उड़ीसा के गंजाम ज़िले में स्थित है। जौगढ़ के शिलालेख का पता 1850 में वाल्टर इलियट ने लगाया था। इस शिलालेख में कलिंग देश की जनता के साथ पुत्र जैसा व्यवहार करना चाहिए, ऐसा उपदेश अशोक ने दिया है। अगला स्थान है सोपारा। सोपारा महाराष्ट्र के पालघर ज़िले में है। यहाँ से अशोक के शिलालेख के कुछ टुकड़े ही मिले हैं। जो सोपारा से हमें प्राप्त हुए शिलालेख, वहाँ पूरा शिलालेख नहीं मिला है, वहाँ से शिलालेख के कुछ ही टुकड़े प्राप्त हुए हैं और ये टुकड़े मुंबई के प्रिंस ऑफ़ वेल्स संग्रहालय में रखे हुए हैं। एरागुड़ी आंध्र प्रदेश के कुर्नूलु ज़िले में स्थित है।
आठवां स्थान है गिरनार। गिरनार सौराष्ट्र गुजरात राज्य में जूनागढ़ के पास स्थित है। इसी चट्टान पर शक महाक्षत्रप रुद्रदामन ने लगभग 150 ईस्वी में संस्कृत भाषा में एक लेख खुदवाया। गुप्त सम्राट स्कंद गुप्त ने भी यहाँ एक लेख लिखवाया। गिरनार शिलालेख में चंद्रगुप्त मौर्य ने सुदर्शन नाम के सरोवर का निर्माण करवाया था। गिरनार का शिलालेख एकमात्र ऐसा शिलालेख है जहाँ पर अशोक के पूरा चौदह लेखों का समूह प्राप्त होता है। अर्थात अशोक के चौदह अभिलेख या चौदह शिलालेख जो हैं, उन सबका विस्तृत गिरनार में, विस्तृत वर्णन गिरनार के अभिलेख में प्राप्त होता है। अशोक के शिलालेखों में वर्णित विषय, अर्थात अशोक के जो चौदह शिलालेख है, उनमें अशोक ने क्या कहा है? पहला शिलालेख, इसमें पशु बलि की निंदा की गई और उसे निषेध किया गया। इसमें अशोक ने कहा है कि अभी राजकीय पाकशाला में एक हिरण व दो मोर मारे जाते हैं, भविष्य में यह भी समाप्त कर दिया जाएगा। दूसरा शिलालेख, इसमें अशोक ने कहा है कि मैंने अपने सीमांत शक्तियों व पड़ोसी राज्यों में भी मानव व पशु चिकित्सा का प्रबंध किया है और इस शिलालेख में मानव व पशुओं के लिए किए गए कल्याणकारी कार्यों की जानकारी मिलती है। तीसरा शिलालेख, इसमें रज्जुक, युक्तक व प्रादेशिक का उल्लेख किया गया है, जिन्हें हर पांचवें वर्ष में धर्म प्रचार हेतु भेजा जाता था, जिसे अनुसंधान कहा जाता था। चौथा शिलालेख, चौथे शिलालेख में भैरीघोष के स्थान पर धम्मघोष की स्थापना की गई। पांचवा शिलालेख, इस शिलालेख से धर्म महामात्रों की नियुक्ति की जानकारी मिलती है। अशोक कहता है, मैंने राज्याभिषेक के तेरहवें वर्ष धर्म महामात्रों की नियुक्ति की। छठा शिलालेख, इसमें आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है। इसमें अशोक ने कहा है कि मेरा अधिकारी जन कल्याण के लिए जब चाहे मुझसे मिल सकते हैं। इसमें अशोक ने कहा है कि जब चाहे जब मुझसे मिल सकते हैं, मतलब सोते समय, खाते समय, कभी भी जन कल्याण के कार्यों के लिए उसके अधिकारी उससे मिल सकते थे।
सातवां शिलालेख, इसमें अशोक की तीर्थ यात्राओं का वर्णन किया गया है। इसमें अशोक ने विभिन्न धर्मों के आपसी समन्वय की बात कही है। सातवां शिलालेख सबसे बड़ा शिलालेख है। आठवां शिलालेख, इसमें अशोक की धम्म यात्रा की चर्चा है, जो इसके राज्याभिषेक के दसवें वर्ष से प्रारंभ होती है। राज्याभिषेक के दसवें वर्ष में अशोक ने बोध गया की यात्रा की। राज्याभिषेक के बीसवें वर्ष में लुम्बिनी की यात्रा। अशोक ने कुल दो सौ छप्पन रातें अपनी धम्म यात्रा में बिताई थी। नौवां शिलालेख, इसमें सच्ची भेंट और शिष्टाचारों का वर्णन है। विवाह, जन्मोत्सव आदि खर्चीले समारोह पर पाबंदी की बात कही है तथा ब्राह्मणों व श्रमणों के प्रति आदर रखने, दासों के प्रति करुणा भाव रखने की बातें इसमें मिलती है। इन कार्यों से स्वर्ग प्राप्ति होने का उल्लेख भी इस शिलालेख में मिलता है। दसवां शिलालेख, इसमें आदेश दिया गया है कि राजा तथा उच्च अधिकारी हमेशा प्रजा के हित में सोचे। इसमें यश व कीर्ति की निंदा की गई है तथा धम्म नीति की श्रेष्ठता पर विचार किया गया है। ग्यारहवां शिलालेख, ग्यारहवें शिलालेख में धम्म की व्याख्या की गई तथा धम्मदान को सर्वश्रेष्ठ बताया गया। बारहवां शिलालेख, बारहवें शिलालेख में स्त्रियों की स्थिति में सुधार लाने के लिए स्त्री महामात्रा नामक अधिकारी की चर्चा है। इसमें अशोक की धार्मिक सहिष्णुता को भी दर्शाया गया है। तेरहवां शिलालेख, इसमें कलिंग युद्ध की चर्चा की गई है। इसी में अशोक ने आटविक जनजातियों को धमकी दी है कि धम्म का मार्ग चुने, अन्यथा परिणाम बुरा होगा। इस प्रकार की धमकी अशोक ने आटविक जनजातियों को दी थी। इसमें मौर्य साम्राज्य के पश्चिम के पड़ोसी राजाओं का उल्लेख है, जिनके साथ अशोक के राजनीतिक संबंध थे। चौदहवां शिलालेख, चौदहवें शिलालेख में अशोक ने जनता को धार्मिक जीवन व्यतीत करने के लिए प्रेरित किया है और तेरह शिलालेखों में तेरह शिलालेखों में जो भी त्रुटि हुई है उनको यहाँ सुधारा गया है।